बागवान भाइयों और बहनों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब वाला बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको समय समय पर इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहे। दोस्तों, आज हम फिर बात करेंगे एन जॉस स्केल के बारे में। ये एक इस तरह का कीट है जो आपको केवल मात्र शाम के समय में ही नज़र आता है। अभी करेक्ट बिल्कुल सात बजे का समय हो रहा है और किसी भी तरह की जो है सनलाइट नहीं है, बिल्कुल सूर्य जो है अब छिपने वाला ही है। हमारी जो पहाड़ी है वो थोड़ा सा जो बगीचा है वहाँ पर जो है सनलाइट जो है सूरज छिपने से लगभग पाँच मिनट जो पहले है यहाँ पे छाँव जो है बिल्कुल गिर जाती है। तो ठीक इसी समय आपने जैसे ही आपके बगीचे में सनलाइट जो है बिल्कुल जा चली जाती है या फिर शाम का जो समय होता है, जिस समय यानी साढ़े पाँच शाम के समय साढ़े पाँच, छः और सात बजे के आसपास अगर आप अपने बगीचे में जाएँगे तो आपको ये जो स्केल है, ये जो कीट है, ये आपको ज़रूर नज़र आएगा और आपको ज़्यादा भी मेहनत करने के लिए इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। आप बिल्कुल जाइए और अपने पौधे के पास नीचे जो तना है उसके ऊपर आप नज़र डालेंगे तो आपको दूर से ये कीट जो है नज़र आएँगे। और ये जो कीट है ये दिन दिन के समय में यानी जैसे ही सुबह होने लगती है ये जो कीट है ये ऊपर से नीचे की तरफ चलने शुरू हो जाते हैं और ये धीरे धीरे जो है आपकी जो ये मिट्टी के अंदर जहाँ पर भी इन्हें यहाँ पे ठंडी छाँव जहाँ पे लगेगी इनको कि यहाँ पे ठंडक जहाँ पे इनको महसूस होगी, ये कीट वहाँ पे दिन में जो है अपनी शरण ले लेते हैं। आप ये देख सकते हैं कि ये जो टॉप है हमारा जो ये सेंट्रल लीडर में जो भी आपके फ्रूट नज़र आ रहे हैं बिल्कुल ऊपर से ले की तरफ से बिल्कुल साफ है, अभी कोई भी इसके ऊपर किसी भी तरह का अटैक इन कीट्स ने नहीं किया है। और जैसे जैसे हम नीचे आते जाएँगे जो फर्स्ट ब्रांच है, जो फर्स्ट ब्रांच है उसके ऊपर इन्होंने बुरे हाल कर दिए हैं। और ये जो कीट है, ये जो शुरू का जो फ्रूट है, एक फ्रूट से इसने इतने डंक मार दिए हैं। ये बिल्कुल इसका जो है अंदर से रस चूसता रहता है और जहाँ पे भी ये डंक मारेगा वहाँ पर ये इस तरह के जो है स्पॉट बिल्कुल आपको दूर से नज़र आएंगे। और ऐसे जो स्पॉट होते हैं वो एप्पल के ऊपर आपको कभी भी पसंद नहीं आएंगे और इसकी जो वैल्यू है आपको फ्यूचर में भी जीरो है और आज भी आपको अगर इसे निकाल दें तो बेहतर रहेगा। आपको अपने बगीचे से ऐसे फ्रूट जो है बिल्कुल इमीडिएटली जो है वहाँ से रिमूव कर देना चाहिए। ऐसे फ्रूट जो है आपने बिल्कुल भी अपने बगीचे में कहीं भी नहीं रखने हैं, बिल्कुल इसको वहाँ से रिमूव करके कहीं दूर जाके आप इसको डिस्पोज ऑफ कर दें।
दोस्तों, जैसे हमने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि आपने कुछ नहीं करना है, ये आपने आराम से बिल्कुल बॉटल लेकर एक मेरे हाथ में ये कोल्ड ड्रिंक की बोतल है, ड्यूक की बोतल है और मैं इसके बीच में इसको जो है बिल्कुल आसानी से ले लूँगा और इसको इस बोतल के अंदर जो है इकट्ठा करता रहूँगा, कलेक्ट करता रहूँगा। दोस्तों, ये कीट कभी भी एक पौधे पे जो है सिंगल कीट कभी नहीं होगा, ये कीट दो कीट आपको ज़रूर मिलेंगे। अगर आपने एक कीट जैसे हमने ये ले लिया है इस पेड़ से, तो दूसरा कीट जो है ये साथ में ऊपर की तरफ चल रहा है और ये थोड़ा सा छोटा है और दू, दूसरे वाला सा थोड़ा सा बड़ा है। तो ये आप यहाँ पे चाहे ये मेल या फीमेल समझे, ये कुछ भी हो सकता है, मगर ये जो कीट है ये जोड़े में रहते हैं और ये जो है दो दो का जोड़ा जो है आपके किसी भी पौधे पे हो सकता है। आपको अपने पेड़ जितने भी है, जहाँ पर भी आपको ये कीट नज़र आ रहे हैं, आपने उन पेड़ों को बिल्कुल आइडेंटिफाई करके रखना है और लगातार एक दो दिन लगातार आप ऐसे पौधों के पास, बेस के पास जो हमने समय बताया उसके समय के अनुसार वहाँ पे जाइए, उनको कलेक्ट कीजिए, बोतल के अंदर बिल्कुल ढक्कन लगाकर बंद कर दीजिए और साथ में जो उसके आसपास के जो पेड़ है, एक दो पे आस पड़ोस के जो पेड़ हैं उनको भी आप थोड़ा सा नज़र मार के रखें। अगर कहीं आपको लगता है कि आ, कहीं कोई फ्रूट, कहीं किसी फ्रूट के ऊपर दाग है, लाल धब्बा है, तो आप उस पेड़ को अगले दिन चेक करें। अगर आपको आज नहीं पता लग रहा है, उस कीट के बारे में नहीं दिख रहा है, तो आप नेक्स्ट डे चेक करें, आपको ज़रूर वहाँ पे मिलेगा ये शाम के समय में। और आप इस कीट को लेकर जो है वहाँ पे बोतल में बिल्कुल ढक्कन लगाकर बंद करके बिल्कुल साइड में फेंक दे कहीं दूर जाकर, क्योंकि हमने देखा है, क्योंकि हमने ये देखा है कि इसको कीट को हमने बोतल के अंदर बंद करने के ठीक 24 घंटे के बाद भी देखा तो ये जो कीट है, ये कुछ कीट कुछ कीट उनके बीच में जो थे 20-25 कीट्स के बीच में 5-7 कीट कुछ ऐसे भी थे जो 24 घंटे के बाद भी हरकत में नजर आए। यानी बिल्कुल बोतल बंद होने के बावजूद भी उसके अंदर भी जो ये कुछ कीट थे वो हमें वहाँ पर ऐसे नज़र आए कि ये अब फिर एक्टिविटी में हो गए थे, चलने की तैयारी में थे। तो इस जो कीट है ये अपने को बिल्कुल सेफ मान के चलता है, ये बिल्कुल कछुए की तरह होता है और ये अपने को जो बिल्कुल कछुओं की तरह जैसे टोपी होती है उसके ऊपर बिल्कुल अपने कैप को बिल्कुल सेफ, चाहे उसके ऊपर से कुछ भी प्रेस कर दो आप, वो बिल्कुल उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वैसे ही यहाँ पर भी ये जो कीट है सैन जोस स्केल, ये जो कीट है, ये कीट भी कुछ ऐसा ही कीट है। इसको किसी भी चीज़ का जो है, चाहे आप कोई स्प्रे भी कर लें, उसके उससे भी इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये अपने को बिल्कुल ढक के रखता है, बिल्कुल सेफ मान के चलता है। तो इसलिए जो भी बागवान भाई नेचुरल बागवानी कर रहे हैं या नहीं भी कर रहे हैं, उनके लिए भी काम की चीज़ है। आप दस पर्णी अर्क यूज़ इस्तेमाल करें अपने बगीचे में, और एकमात्र दस पर्णी अर्क की एक मात्र एक ऐसा अस्त्र है नेचुरल फार्मिंग में जो कि इस कीट को बिल्कुल आपके जड़ से ख़त्म कर सकता है।